हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस video में देखेंगे कि 2.25 का वर्गमूल कैसे निकालेंगे, यानी कि square root of 2.25। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐसा टेबल बना लेंगे और ये हो जाएगा हमारा इस प्रकार से। अब यहाँ पर राइट करेंगे 2.25, क्या राइट करेंगे 2.25। अब देखिए, हमें पेयर बनाना होता है तो एक पेयर ये बन जाएगा हमारा, एक पेयर हमारा ये बन जाएगा और एक पेयर हम इसको बनाएंगे, तो इसमें एक ही नंबर है, आगे जीरो बढ़ा लेंगे। अब ये हमारा पेयर कंप्लीट हो जाएगा। अब ये जो 0.2 है ये 1 के स्क्वायर में आता है। देखो 1 का स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर 4, 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 2 का स्क्वायर 4। तो देखो 4 ज्यादा हो जाएगा तो ये लेंगे। तो यहाँ पर देखो 1 से जब हम डिवाइड करेंगे तो 1 हम क्वाशिएंट में भी राइट करेंगे और यहाँ पे राइट करेंगे 0 1। अब इसको जब सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो ये यहाँ पर ला करके राइट करेंगे क्वाशिएंट को, तो ये हो जाएगा 1 प्लस 1 2। जब यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करेंगे 0 2 में से 0 1 को, तो हमारे पास आ जाएगा 0 1, यानी कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर डेसिमल है तो ये वाला डेसिमल यहाँ पे राइट कर देंगे और ये पूरा नंबर यहाँ पर ला करके ऐसे राइट कर देंगे पेयर। तो अब ये बन गया 125। अब यहाँ जो 2 है ना, यहाँ जो 2 है, यहाँ पे हमें कोई ऐसा नंबर लिखना है और उसी से मल्टीप्लाई करना है कि या तो इसके इक्वल आ जाए या तो लेस आ जाए। तो देखो हम यहाँ पर 5 रख के ट्राई करेंगे, तो 5 जब यहाँ पे लिखेंगे तो 5 से मल्टीप्लाई भी करेंगे और, अ, 25 5 जा 125। तो यहाँ पर देखो कितना राइट करेंगे 5, और यहाँ पर कितना राइट करेंगे 5, और यहाँ पर कितना हो जाएगा 125। और ये देखो पूरी तरह से कट गया। जिस स्टेप में हमारा रिमाइंडर 0 होता है उसी स्टेप पे क्वोशिएंट हमारा स्क्वायर रूट होता है। यहाँ पे लिखेंगे square root of 2.25 is equal to 1.5, कितना 1.5। तो 2.25 का वर्गमूल कितना होगा, 1.5 होगा। ठीक है, तो ये हमारा आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूँ इस video में आपको कुछ समझ में आया होगा, इस video में आपको कुछ हेल्पफुल लगा होगा। तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।